अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Manahil tailor. आज की इस वीडियो में हम इस cuff wali Asteen को बनाना सीखेंगे। तो Sleeves को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे Sleeves की cutting पहले से करके रखी है। ऊपर वाली साइड से नीचे से जो है ये हमने चौड़ाई में पूरा रखना है। लेंथ आपकी जितनी भी होगी उससे जो है वो आपने डेढ़ इंच कम लेनी है, क्योंकि डेढ़ इंच का आपने इसमें कफ ऐड करना है। कफ की लेंथ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ट्वेंटी पॉइंट हाफ पे मैंने ये लेंथ ली है, जिसमें से एक इंच हमारा सिलाई में जाएगा, हाफ इंच नीचे से और हाफ इंच ऊपर से। बाकी नाइनटीन पॉइंट हाफ पे ये ऊपर वाला हिस्सा रेडी होगा और डेढ़ इंच का हमारा ये कफ बनेगा। अब यहाँ पे मैंने कफ के लिए ये दो पीसेस लिए हैं और साथ में मैंने ये वाली लेस ली है। इसकी जगह आप कोई भी लेस लेके यूज़ कर सकते हैं। अब ऊपर से जितनी चौड़ाई है उतनी ही चौड़ाई हमने नीचे से भी ली है, क्योंकि इसमें हमने चुनट ऐड करने हैं। अब सबसे पहले आपने नीचे वाली साइड पे Sleeves की, यहाँ पे नीचे वाली साइड पे आपने जो है वो दो सिलाइयाँ लगा लेनी है। मशीन की सिलाई जो है वो आपने बड़ी कर लेनी है। यहाँ पे ये एक सिलाई लगा ली। अब इसी के बराबर में एक पैर के फासले के साथ हम दूसरी सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमने ये सिलाई लगा ली है। उसके बाद बैक साइड वाला जो थ्रेड होगा दोनों सिलाइयों का, उसको हम इस तरह से पीछे की तरफ लेते हुए जाएंगे और इस तरह से इसमें चुनट ऐड करते हुए जाएंगे। अब यहाँ पे जितनी भी आपकी कफ की जो फिटिंग है उसके हिसाब से आप यहाँ पे चुनट ऐड करेंगे और फिर चेक करते रहेंगे। तो जी यहाँ पे मैंने इसकी चौड़ाई जो है वो ट्वेल्व पॉइंट हाफ इंचेस पे ली है। इसी के साथ हमने जो है वो फिटिंग के लिए भी कपड़ा रखा है साइड में एक एक इंच। तो इसी तरह से मैंने इसमें चुनट ऐड कर लिए हैं और सारे चुनट जो है मैंने सेंटर की साइड पे किए हैं। उसके बाद ये मैंने कफ लिया है जिसकी लंबाई जो है मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच ली है। आप अपने हिसाब से कफ की लंबाई कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने ट्वेल्व पॉइंट हाफ पे ली है, जितनी हमने जो है वो स्लीव के आगे रखी थी। उसके बाद दोनों साइड पे मैंने जो कपड़ा बढ़ा के रखा है वो मैंने तकरीबन हाफ इंच जितना रखा है। इसके अलावा जी जहाँ तक बुकरम एंड हो रहा है वहाँ पे हमने किनारी पे इस तरह से एक सिलाई लगा ली है, जिससे कि हमें लेस को स्टिच करने में फ्रंट वाली साइड पे आसानी होगी। इसकी जगह आप चाहें तो आयरन करके क्रीज भी बना सकते हैं या फिर टेलर चौक की मदद से निशान लगाकर भी इस तरह से लेस को स्टिच कर सकते हैं। एक और बात, आपने यहाँ पे लेस को जो है वो उल्टा करके इस तरह से रखना है। उसके बाद हमने ये जो दूसरा पीस रेडी किया था इसको हम सीधी साइड पे इस तरह से रखेंगे और बैक साइड की तरफ से जिस साइड पे हमने लेस लगाई है उसी सिलाई के ऊपर हम अपनी दूसरी सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरह से। अब जब हम इसको इस तरह से पलटेंगे तो देखें लेस जो है वो हमारी इस तरह से बाहर की तरफ आ जाएगी। उसके बाद इसको अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो ये देखें इस तरह से ये हमारा कफ बन के रेडी हो गया है। आप चाहें तो ऊपर की साइड एक्स्ट्रा लेसेस का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर एंकर थ्रेड के साथ जो है वो आप सिलाइयाँ भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने इसको यहाँ पे सिंपल रखा है।
तो
कफ को हमने कुछ इस तरह से स्टिच करना है। अब जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है हाफ इंच का, उसको मैं बुकरम के बिल्कुल बराबर किनारे के बिल्कुल बराबर इस तरह से फोल्ड करते हुए अच्छे से आयरन कर लूँगी ताकि क्रीज बन जाए इसकी।
इस तरह से आयरन करने के बाद अब कफ की साइड वाला जो हाफ इंच कपड़ा है उसको हम इस तरह से बुकरम के ऊपर इस तरह से रखते हुए या तो आयरन कर लेंगे या फिर एक रफ सिलाई लगा लें या फिर आप ग्लू की मदद से भी इसको एक साइड की तरफ बिठा सकते हैं। अब यहाँ पे मैं ग्लू का यूज़ कर रही हूँ ताकि ये कपड़ा जो है वो अच्छे से यहाँ पे सेट हो जाए इस तरह से। अब जो बैक साइड वाला कपड़ा है यानी हाफ इंच जो हमने सिलाई में लेना है उसको हमने स्लीव के साथ कुछ इस तरह से स्टिच करना है। स्लीव की हम बैक साइड लेंगे और इस तरह से हम इस कफ को रखते हुए जहाँ तक ये क्रीज बनी हुई है, हमने जो कपड़ा फोल्ड किया हुआ है उतना ही कपड़ा हमने सिलाई के अंदर दबा लेना है। ये देखें, इस तरह से रखते हुए हम इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। ये देखिए जी, इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब इस तरह से हमने कफ को सिलाई के ऊपर इस तरह से पलट लेना है। इससे क्या होगा, जो हमने चुनट ऐड किए हैं उसका कपड़ा भी जो है वो अंदर की तरफ दब जाएगा, जिससे जो है वो कफ में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। उसके बाद अब हमने इसके ऊपर इस तरह से किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए, इस तरह से ये हमारा कफ बन के रेडी हो गया है। अब हमने इसकी फिटिंग की सिलाई कर लेनी है। तो इस तरह से ही हमारी स्लीव्स बन के रेडी हो गई हैं। होप कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।